supreme court में एक रिट याचिका दायर की गई है, जिसमें गर्मी के महीनों की चिलचिलाती गर्मी में वकीलों को पारंपरिक काले कोट और गाउन पहनने से छूट देने के लिए नियमों और अधिवक्ता अधिनियम 1961 में संशोधन करने के निर्देश देने की मांग की गई है। याचिका में राज्य बार काउंसिल को प्रत्येक राज्य के लिए प्रमुख गर्मी के महीने निर्धारित करने का निर्देश देने की मांग की गई है, ताकि उन महीनों के लिए काले कोट और गाउन पहनने से छूट दी जा सके। इसके अलावा चिकित्सा विशेषज्ञों की एक समिति गठित करने की भी प्रार्थना की गई है, जो ये अध्ययन करेगी कि गर्मियों में गर्म कपड़े पहनने से अधिवक्ताओं के स्वास्थ्य, कार्य क्षमता और काम की गुणवत्ता पर क्या प्रभाव पड़ता है और तदनुसार सिफारिशें सुझाई जाएंगी। अधिवक्ता शैलेंद्र मणि त्रिपाठी द्वारा दायर याचिका में शीर्ष न्यायालय से आग्रह किया गया है कि राज्यों में अधिवक्ताओं के लिए पारंपरिक ड्रेस कोड में ढील देने पर विचार किया जाए, क्योंकि इससे बढ़ती गर्मी के दौरान कठिनाइयों और स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं हो सकती हैं। याचिका में इस बात पर जोर दिया गया है कि काले कोट और गाउन का ब्रिटिश मूल का ड्रेस कोड देश के विभिन्न जलवायु संबंधी विचारों को ध्यान में रखने में विफल रहा है। याचिकाकर्ता ने पहले भी इसी राहत की मांग करते हुए 2022 में supreme court का दरवाजा खटखटाया था, जिसे बार काउंसिल ऑफ India के समक्ष एक अभ्यावेदन दायर करने के लिए वापस ले लिया गया था। अगर आपको यह खबर पसंद आई है तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा।